एक अकेले IAS Officer ने तेजस्वी यादव के पूरे के पूरे साम्राज्य को हिला दिया। हिला कैसे दिया? तो तेजस्वी यादव के खासम खास सिपाही इस वक्त पर डमाडोल हैं। आप कहिए कि उस एकमात्र आईएएस से खौफ में है या कांप रहे हैं। अब उस आईएएस की हैसियत देखिए कि कहने को यादव लोगों की सरकार है, कहने को जो शिक्षा मंत्री के आप्त सचिव हैं उनकी सरकार चल रही है, और वो आईएएस उस आप्त सचिव को कहता है डॉक्टर कृष्णानंद यादव को कि तुम डॉक्टर कैसे लगाते हो अपने नाम के आगे, तुम्हारे पास कोई सबूत है, तुम इसका सबूत भेजो। इसके बाद वो आईएएस कहता है कि तुम बाहरी हो तो बाहरी के जैसे रहो, तुम विभाग के किसी पदाधिकारी से अधिकारी से पत्राचार मत करो। मतलब कि अकेला आईएएस औकात दिखा देता है उन तमाम लोगों की जिनको लगता है कि सरकार तो अब हमारी है। आगे आपको यही पूरी कहानी बताएंगे और उस एक पत्र की कहानी सुनाएंगे जिस पत्र के माध्यम से उस आईएएस ने बखिया उघेड़ दी। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले आप एक एक करके पॉइंट सुन लीजिए कि के के पाठक ने जो पत्र लिखवाया उसमें कैसे एक एक करके जो आप्त सचिव हैं उनको नंगा किया। सबसे पहले के के पाठक लिखवाते हैं, कहते हैं कि तुम अनर्गल का पत्र लिख रहे हो। वो शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के आप्त सचिव डॉक्टर कृष्णानंद यादव को कहते हैं कि तुम अनर्गल बात कर रहे हो, अनर्गल का पत्र लिखवा रहे हो। इसके बाद वो औकात दिखाते हुए कहते हैं कि तुम्हारे हर पत्र का जवाब हमारा हमारा अधिकारी देगा, जरूरी नहीं है और ना ये संभव है। मतलब कि हमारा अधिकारी तुम्हारे पत्र का जवाब भी नहीं देगा, जाओ जो करना है कर लो। इसके बाद वो कहते हैं कि आप काम करने के लायक नहीं हैं। अब यह अपने आप में बड़ी बात है कि जिनको लगता है कि सरकार हमारी है उसको आईएएस के के पाठक कहते हैं कि तुम तो काम करने के लायक नहीं हो, और आईएएस के के पाठक अभी भी ऐसे ही चश्मा पहनकर घूम रहे हैं, इनको छूने की हैसियत किसी में नहीं है। सबसे पहले इस पत्र को हम इसमें दो चार लाइन पढ़कर आपको सुनाते हैं। सबसे जरूरी यहां पर क्या लिखा गया है कि इस संबंध में आपको आगाह किया गया था कि आप आप्त सचिव मतलब कि बाह्य तौर पर हैं, आप बाहरी हैं, अतः आपको सरकारी अधिकारियों से सीधे पत्राचार नहीं करना चाहिए। कौन लिखवाता है? आईएएस के के पाठक। किसको लिखवाते हैं? जो डॉक्टर कृष्णानंद यादव हैं, शिक्षा मंत्री के आप्त सचिव। आप कहिए कि तेजस्वी यादव के इस वक्त पर वो प्रतिष्ठा बन चुके हैं कि उनकी जीत होगी तो तेजस्वी का खेमा जीतेगा, उनकी हार होगी तो तेजस्वी का खेमा हारेगा।
अब इसके बाद देखिए वो क्या लिखते हैं, वो कहते हैं कि माननीय मंत्री के प्रकोष्ठ में अब कोई काम नहीं है और आप व्यर्थ में पत्र लिखकर विभाग के पदाधिकारियों का समय नष्ट कर रहे हैं। और इसके बाद वो यहां पर कहते हैं कि आप जो पत्र लिख रहे हैं तो विभाग के पदाधिकारियों के लिए संभव नहीं है कि वे आपके हर प्रकार के पत्रों का बार-बार उत्तर देते रहें। अब इसके बाद यहां पर पढ़िए, वो लिखते हैं कि माननीय विभागीय मंत्री के प्रकोष्ठ में काम करने के लायक आप नहीं हैं। सबसे आखिरी में वो क्या लिखते हैं कि आप इसका सबूत दें कि जो आप नाम में डॉक्टर लगाते हैं उसका आपके पास क्या सबूत है। मतलब कि आईएएस के के पाठक ने औकात दिखा दी अपनी या उनकी हैसियत नाप दी और बता दिया कि आप कौन होते हैं इन सब चीजों में बोलने वाले, और आप तो सचिव को उनकी हैसियत बता दिया। फिलहाल पूरी लड़ाई आईएएस के के पाठक और जो शिक्षा मंत्री हैं उनके बीच है और अब लड़ाई तेजस्वी यादव के प्रतिष्ठा पर आ गई है। क्यों? क्योंकि तेजस्वी यादव और लालू यादव के सामने शिक्षा मंत्री कह रहे हैं कि वो ऑफिसर बड़ा है कि हम मंत्री बड़े हैं, सरकार बड़ी है कि कोई सरकारी अधिकारी बड़ा है। और इन तमाम चीजों के बावजूद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक आईएएस के साथ खड़े हैं और वो आईएएस अधिकारी अभी भी बिना डरे बिना झुके, जिनको लगता है कि सरकार हमारी है, उनको हैसियत दिखा रहा। इस एकमात्र पत्र से आपको पता चल जाएगा कि आईएएस के के पाठक की हैसियत क्या है और आईएएस के के पाठक किस प्रकार से जो विभागीय मंत्री हैं डॉक्टर चंद्रशेखर, उनके जो आप्त सचिव हैं डॉक्टर कृष्णानंद यादव, यहां पर लिखा भी है माननीय मंत्री के आप्त सचिव शिक्षा विभाग बिहार सरकार, उनको इज्जत देते हैं या उनको समझते हैं, उनको कितना वैल्यू देते हैं। फिलहाल पूरी की पूरी लड़ाई यही है और कहा जा रहा है कि जिनको लगता है कि सरकार हमारी है, उस यादव जी को आईएएस के के पाठक ने बता दिया कि सरकार किसी की हो, लेकिन अभी चलेगी तो सिर्फ हमारी और हमारे आगे आपकी नहीं चलेगी। फिलहाल हमने आपको इस पत्र में क्या कुछ लिखा गया, कैसे कहा गया कि आप लायक नहीं हैं, इसके बाद कहा गया कि तुम जो डॉक्टर लिखते हो उसका सबूत दो, वो फर्जी तो नहीं है। इन तमाम चीजों को आप तक पहुंचाया है। आपकी प्रतिक्रिया इस पर क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और तमाम अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीयूष खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।